हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सभी का ही हार्दिक स्वागत और हार्दिक अभिनंदन करती हूँ में प्रीधी मद्यार इंडिया के सबसे पहले पॉकेट फ्रेंडी चैनल और आप पॉकेट पढ़ाई पर ठीक है जी तो आज हम आगे बढ़ेंगे दोस्तों और आज हम जो बेन जॉनसन राइटर कर रही है उसको बाइज़द बरी कर देंगे बहुत लेक्चर बेन जॉनसन को लेकर हुए उसकी वर्क को लेकर हुए तो आज वाला जो लेसन है वो बेन जॉनसन पर अंतिरू लेसन है तो आए देखते हैं क्या बचा हुआ वर्क है बेन जॉनसन का और उसको mind-blowing तरीके से explore करते हैं, so दोस्तों पिछले lesson में मैंने mask तक आपको पढ़ा दिये थे Ben Johnson का, और आग दोस्तों मैं सबसे पहले आपके साफ लोगी Ben Johnson के songs and poems, तो कुछ गीत, कुछ कवीता हैं, जो Ben Johnson ने लिखी हैं, तो ये बहुत ही हैरानी की बात है कि Ben Johnson is basically known for his satire, what is the humor, what is the hansi mazak and all, और पिछले lesson में बहुत ही अलग सी चीज हुई थी, हमें देखने को मिला कि उसने tragedy work भी लिखे हैं, right, and इस lesson में हैरानी की बात ही है कि poems and songs जैसे work भी उसने लिखे हैं, कुछ हटके हो गया, right, तो आएए देखते हैं, it's like Shah Rukh Khan romantic hero है, अगर वो कोई villain का roll कर ले, तो कैसा रखेगा, बस वो ही चीज़ यह है, तो अभी हम दोस्तों देख रही है, जो Ben Johnson का work था, poems and songs करके, जिसे अब हम उसके dramatic works भी कहते हैं, ठीक है, तो poems and songs करके ही इसी name से work है, Ben Johnson का, जिसे हम dramatic work भी कहते हैं, ठीक है, तो इसमें कौन-कौन से poems and song है, एक उसका ब और एक बहुत popular है, To the memory of my beloved mother, तो यह poems and song पता लग रहा है, कवीता हैं, गाने, इसमें काफी सारे work है, तो इसी में से कुछ जो exam-oriented work जो हमें करने हैं, एक है, drink to me only with thine eyes, यह के वार नॉर्मल भी बश्य पढ़ जाता है, कि यह line किस से जुड़ी हुई है, drink to me only with thine eyes, तो यह Ben Johnson से जुड़ी हुई है, और basically उसका जो work है, poems and songs, जिसे हम आज के लिन में dramatic work कहते हैं, उसे जुड़ी हुई है, इसके बाद उनका दूसरा जो exam-oriented काम का है, that is, To the memory of my beloved mother, मेरी मा की याद में, मेरी प्यारी मा की याद में, तो यह दोनों ही उनके poems and songs, जिसे आज हम dramatic work कहते है उसे समन्दित है, यहाँ पर एक चीज में आपको बताना चाहते हूं, drink to me only with thine eyes, यह एक romantic सी चीज है, कि मुझे प्यो अपनी आँखों से, कैसे कोई love couple है, और दूसरी के आँखों में निहार रही हैं, देख रही हैं, तो वो वाली feeling यहाँ पे है, drink to me only with thine eyes, मतलब अपनी romantic सा यह चीज है, और दूसरा है, memory of my beloved mother, में प्यारी मा की याद में, तो दोनों ही यह जो work है, यह दोनों ही full of emotions है, एक जो है, वो अपनी romantic beloved या beloved की याद में है, drink to me only with thine eyes, और एक हमारी मा की याद में है, तो एक प्यार जिससे करते हैं, उसे जुड़ा हुआ है, एक person से इ हमारी मा उसे जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, poems and songs by Ben Johnson, इसको आपने google कर लेना है, और विक्कुल टॉप पे जो भी open होगा, उसे आप zone down कर लेना, ठीक है, इसका year भी आ जाएगा, और इसमें इसके लाबा जो भी और खास बाते होंगे, वो भी आ जाए पढ़ने के पात, और google करते ही, top पे, तो कितने सारे links पूलते हैं, सारे links पे नहीं जाना, सबसे पहला जो link पूलते हैं, उसमें सबसे पहली 4-5 lines होती हैं, बस वो ही करनी है, उसमें ही सारा पता लग जाता है, जो exam का है, उसके बाद दोस्तों आगे मैं आपको बताना चाह जो typical prose work है, बेन जॉंसन के, prose यानि की, verse क्या होता है, जब कोई चीज हम rhythm में लिखते हैं, poetry, आज रही है, खाना खाना, मैं बनाँगी यही भाना, मम्मी वारे जो बजिताना, ना ना ना, इस प्रकार के जब rhythm आती है, वो verse होता है, पर जब आप कोई चीज novel लिखते हो, को without rhythm लिखे जाये पहरे हम उसे prose कहते हैं, तो दोस्तों, prose में खास बात क्या है, यहां पर जो prose work हम नहीं करना है, बहुत important है, बेन जॉंसन का, उसका नाम है timber, क्या है, timber, ठीक है, और timber का ही दूसरा नेम है, discoveries made upon men and other, if you do remember, पीछे happy sewing करके, मैंने बेन जॉंसन का work कराया था, ज जिसका subtitle या दूसरा नेम क्या था, the silent woman, याद आया, और एक work बेन जॉंसन का कराया था, walpon, जिसका दूसरा नेम या subtitle क्या था, fox, वालpon का fox था, apple sewing का silent woman था, यह दोनों ही बेन जॉंसन के work है, वैसे ही यह work है, timber, ठीक है, तो यह जो work है, prose work है, बेन जॉंसन का, और इस का दूसरा नेम है, discoveries made upon man and other, ठीक है, discoveries upon man and other, ठीक है, तो इसकी खास बात क्या है, जैसे नाम से आपको पता लग रहा है, अगर आप इसका subtitle देखें, discovery made upon man and other, जो भी इंसान को लेकर, जो भी discoveries हुई है, जो भी खोजी हुई है, वो इसके डाली गई है, यह basically दोस्तों, short essay की collection है, मतलब इसमें आपको छोटे-छोटे essays देखने को मिलेंगे, Francis Bacon की तरह, Francis Bacon एक writer है, मैं आपको आगे पढ़ाऊंगी, Francis Bacon को दोस्तों हम father of essay कहते हैं, यानि कि typically essay के जो father है, वो title हमने Francis Bacon को दिया है, और हाँ, जो Charles Lamb है, उनको हमने prince of essay का जो है title दिया है, ठीक है, father of essay कौन ह Francis Bacon, ठीक है जी, और prince of essay कौन है, Charles Lamb, तो यह जो timber है, जो prose work है, जिसका दूसरा title है, discovery made upon man and other, आदमी और और औरों पर discoveries है, यानि कि इसमें आदमी को लेकर और और औरों को लेकर जो भी चीज़े हैं, वो बताई गई हैं, तो यहाँ पर आपको short short essays की collection देखने को मिलेगी, छो और यह work more or less Francis Bacon के essays की तरह है, तो यह बहुत बड़ी बात है कि Francis Bacon, जिसे हम essays का father कहते हैं, उसके work के साथ इस work को resemble किया गया है, कि जैसे Bacon ने लिखे हैं, वैसे ही यह work है, ठीक है, तो क्या है prose work, timber, subtitle क्या है, discovery made upon man and other, आदमीों को लेकर जो भी चीज़े हैं, वो इसमें बता किया गया है, इस work के level को, तो आपने यह जो timber है, इसको भी आपने google कर लेना है, और top पे जो भी चीज़ें खुलती हैं, वो आपने no down कर लेनी है, ठीक है, तो आज हमने किये poems and songs of Ben Johnson and this prose work timber, जो भी मुझे लगा करवाने का, समझाने का, concept clear कराने का मैंने करा दिया, और इसके हम आपने इनको google कर लेना है, ठीक है, तो अभी की class में दोस्तों इतना ही है, बाकि आने वाली class में we will be starting a very prominent writer, beement and fletcher, इनको हम आने वाली class में लेना शुरू करेंगे, उनके भी एक दो lecture अराम से जाएंगे, क्योंकि beement and fletcher को हमने अलग अलग भी लेना है, combined level को भी लेना है, ठीक है, तो जाकोबियन एज में हमारे Ben Johnson, उनका persona, उनकी personality, उनके work with complete guidance and technique जो है finish होते हैं, accomplish होते हैं, तो कैसे लगा दोस्तों आपको session, अगर अच्छा लगा है, तो session को thumbs up दें, प्यार दें, और क्या आप ऐसे ही complete English NTA paper 2 की त्यारी करना चाहते हैं, pocket friendly rate पे, तो आज ही download करें, इंदिया का सबसे पहला pocket friendly education है, pocket पढ़ाई, जो link है, वो इस video की description में दिया गया है, जहां एक complete mind blowing English NTA paper 2 पे आपका post हो है, वेट कर रहा है, साथ में दोस्तों हमारा contact number भी video की description पे है, WhatsApp number, आपको कोई भी guidance चाहिए, NTA, SET, MPH, PhD, entrance, assistant professor का commission, English public ending, you can contact us there, मैं और मेरी प चैसे guide करते हैं की, साथ में दोस्तों बहुत खुबसुरत परिवार है हमारा, बहुत खुबसुरत परिवार है, आप सबका अपना pocket पढ़ाई का Facebook, Instagram, Telegram पर, उनके links भी नीचे वीडियो की description पे दिये गए है, do follow us there, और हिस्ता बने इस इश्क मोहबत प्यार भरी मेहनत का, मिलते हैं जल्दी, आने वाली मैसे में, take care, God bless.